दोस्तों study91 के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आप सभी के समक्ष मैं लेकर हाजिर हूं वीडियो एग्जाम के आंसर की को लेकर के, यानी कि जितने सवाल आपसे आपकी परीक्षा में पूछे गए उन सवालों पर दोस्तों चर्चा पर चर्चा होने चल रही। तो चलिए देखते हैं कि क्या कुछ तैयारी हुई है और किस तरह से आपको ये सारे जवाब आपने दिए हैं। एक बार आप अपना पेपर मैच करा लीजिएगा। आज हम लोग जो डिस्कस करने वाले दोस्तों वो छब्बीस जून के शिफ्ट वन के सवाल है, ठीक है। देखिए हम लोग बराबर हिंदी पढ़ते रहते हैं, हिंदी पर बराबर आपकी क्लास भी चलती है। ऐसे में ये जानना जरूरी है कि जो क्लास हम लोग करते हैं वहां से संबंधित कितने सारे सवाल आपके परीक्षा में पूछे जाते हैं। और आज जब मैं पेपर आपके सामने डिस्कस करूंगा तो आपको खुद ही ये पता चल जाएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। ध्यान दीजिएगा study91 के प्लेटफॉर्म से और भी कई सारे बैच स्टार्ट किए गए। सबसे पहले चर्चा शुरू किया जाएगा, बाद में और चीजों पर बात होगी, ठीक है। तो सवाल पहला था दोस्तों कि अध्यक्ष महानगर पालिका को लिखे जाने वाला शिकायत पत्र दोस्तों एक श्रेणी में आएगा, ठीक है। क्या सवाल दे रहा है दोस्तों कि शिकायत पत्र की श्रेणी में आएगा। बहुत सारे बच्चों ने गलत जवाब दिया, कुछ ने कहा कार्यालयी पत्र। मैं पूछता हूं क्यों आपने ऐसा जवाब दिया, ठीक है। देखिए कार्यालयी पत्र का जो प्रयोग किया जाता है वो कार्यालय में होता है, ठीक है। कार्यालय मतलब क्या होता है दोस्तों, कार्यालय का तात्पर्य है इसको ऑफिस में यूज किया जाता है। भाई ऑफिस का एक डिपार्टमेंट दूसरे डिपार्टमेंट के बीच में जब संवाद करता है, जो संप्रेषण होता है दोस्तों, वहां पे इस्तेमाल किया जाता है। ये कार्यालयी पत्र इसका जवाब नहीं होगा। फिर बहुत सारे बच्चों ने सोचा कि हमारा कोई पर्सनल इशू होगा इसलिए हमने क्या कर दिया, महानगर पालिका को के अध्यक्ष को दोस्तों पत्र लिख दिया। नहीं, याद रखिएगा ये व्यक्तिगत पत्र भी नहीं होता। व्यक्तिगत पत्र सिर्फ और सिर्फ माता पिता चाचा रिश्तेदारों को लिखा जाता है, याद रखेंगे। सीधे सीधे व्यक्तिगत पत्र में याद रखेंगे ये पत्र हमेशा किसे लिखा जाता है दोस्तों, रिश्तेदार को लिखा जाता है। और ये क्या होता है दोस्तों, यह अनौपचारिक होता है। क्या ये किस प्रकार का पत्र होता है दोस्तों, ये अनौपचारिक पत्र होता है। जबकि कार्यालयी पत्र क्या दोस्तों, यह औपचारिक पत्र होता है। लेकिन दोनों जवाब यहां पे नहीं सही है। जिन बच्चों ने ये दोनों जवाब दिया है उन बच्चों का जवाब क्या है, गलत है। तीसरा ऑप्शन दिया था व्यावसायिक पत्र। बहुत सारे बच्चों ने सोचा कि क्या किया जाए, लोगों ने सोचा ना संपादकी का मतलब होता अखबार से संबंधित, वहां पर संपादन वगैरह की बात आएगी, वहीं आपने गलत सोच लिया। देखिए व्यावसायिक भी मत करेगा। व्यावसायिक पत्र का संबंध दोस्तों किससे होता है दोस्तों, हमेशा बिजनेस से रिलेटेड होता है, बिजनेस रिलेटेड एक पत्र होता है या उद्योग से संबंधित दोस्तों पत्र होता है। जैसे कहीं पर आपको ऑर्डर लेना है, किसी को ऑर्डर देना है, ठीक है, कुछ रिसीव करना है, परचेज सेल, इससे संबंधित जो होते हैं तथ्य दोस्तों, जो पत्र लिखे जाते हैं वो दोस्तों यहां पर आते हैं। ये याद रखेंगे संपादकीय पत्र यहां पर सही जवाब होगा। और संपादकीय पत्र में याद रखेंगे शिकायती पत्र भी आते हैं। क्या आते हैं दोस्तों, जितने भी तरह के शिकायती पत्र होते हैं, ठीक है, किसी भी तरह का शिकायती पत्र हो, आप किसी को भी शिकायत करिए। मुद्दा यहां सिर्फ और सिर्फ महानगर पालिका के अध्यक्ष का नहीं दोस्तों कि आपने इन्हीं को शिकायत किया। आपका शिकायत आपके मोहल्ले में हो सकता है, बिजली बिजली के तार को लेकर हो सकता है, बिजली की समस्या हो सकती है, नलकूप की समस्या हो सकती है, साफ सफाई की समस्या हो सकती है, ठीक है, या फिर जो है रोग रोकथाम से संबंधित समस्या हो सकती है, खड़ंजे से संबंधित समस्या हो सकती है, जल भराव से संबंधित समस्या हो सकती है। मैं कह रहा हूं किसी भी तरह का शिकायत हो, याद रखेंगे जवाब क्या होगा दोस्तों, संपादकीय पत्र सही जवाब होगा। तो जिन बच्चों ने ऑप्शन नंबर फोर जवाब दिया उनका उत्तर सही है, बाकी लोगों का गलत हो जाएगा। आगे बढ़िए दोस्तों, लिख रहा है जब प्रथम वर्ण व्यंजन और दूसरा वर्ण क्या हो दोस्तों, स्वर हो, ठीक है, प्रथम वर्ण व्यंजन हो दूसरा वर्ण स्वर हो, तब क्या कहलाता है। यहां भी काफी सारे बच्चों ने गलत जवाब दिया। मैं आपको बताना चाहूंगा कि कई बार मैंने आपको पढ़ाया है व्यंजन संधि, ठीक है। अब देखिए जो बच्चे रेगुलर होंगे क्लास में उन्हें पता चलेगा, ठीक है। व्यंजन संधि किसे कहते हैं, याद रखेगा जब व्यंजन का मिलन किससे हो जाए दोस्तों, व्यंजन प्लस व्यंजन, व्यंजन प्लस व्यंजन बराबर क्या होता है दोस्तों, व्यंजन होता है, तो कॉमन सी बात है। लेकिन दोस्तों याद रखेंगे व्यंजन प्लस स्वर बराबर भी क्या होता है दोस्तों, व्यंजन प्लस स्वर बराबर क्या होता है, यह भी व्यंजन होता है। यह भी आपको ध्यान रखना चाहिए था। अगर ये वाला पॉइंट आपको याद रहता तो यहीं से आप समझ लेते कि पहला पद क्या है दोस्तों, व्यंजन है, और दूसरा पद क्या है, स्वर है, तो भी आपका उत्तर क्या होगा, व्यंजन आएगा। तो जिन बच्चों ने यहां व्यंजन जवाब दिया उनका तो सही है, विसर्ग आपको करना ही नहीं चाहिए था, क्योंकि पहला पद विसर्ग होता तब उसके बाद अन्य पद होते, तब आप विसर्ग करते, तो यहां विसर्ग की कोई बात ही नहीं है। और स्वर संधि का मिलन तो स्वर से ही होता है, ठीक है, तो याद रखेंगे यहां पर स्वर वाली बात भी नहीं है, ठीक है। अयादि तो बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि अयादि कब करते दोस्तों, जब क्या आ जाता, जब ए ऐ ओ औ के बाद कोई असमान स्वर आ जाता, ठीक है, इसके बाद क्या हो जाता, कोई असमान स्वर आ जाता, असमान स्वर आ जाता, तब दोस्तों आप क्या करते हैं, तब जाकर के यहां पर क्या हो जाता, आय आय अव आव हो जाता, तब अयादि करते हैं। तो ऐसे में अयादि भी जवाब नहीं देना था। अब जिन बच्चों ने लगातार वीडियो श्रृंखला देखा होगा वो इन दोनों सवालों को कर सकते थे। तीसरा सवाल दे रहा दोस्तों, कबीरदास की भाषा कैसी है। देखिए कबीरदास का जन्म कहां हुआ था दोस्तों, तो जन्म का तो कोई खास पता नहीं है, बस ये किंवदंती है कि कबीरदास जी का जन्म कहां हुआ था, लहर तारा माना जाता है। कहां माना जाता है दोस्तों, इनका जन्म कहां माना जाता है, तो याद रखेगा लहर तारा माना जाता है। लहर तारा कहां है दोस्तों, लहर तारा है वाराणसी में, ठीक है। यहीं पर दोस्तों नीरू नीमा नामक जुलाहे थे, नीरू और नीमा, कौन कौन दोस्तों, नीरू प्लस नीमा नामक दोस्तों याद रखेगा दंपति थे, दंपति थे जिन्होंने क्या किया था, इनका लालन पालन किया था, ठीक है, लालन पालन किया था। और इनकी मृत्यु दोस्तों कहां पर हुई थी, तो याद रखेंगे इनका मृत्यु हुआ था मगहर में। कहां हुआ था दोस्तों, मगहर एक जगह है दोस्तों, मगहर, ये कहां पर दोस्तों, ये पड़ता है संत कबीर नगर में, ठीक है। अब उसे जिला भी घोषित कर दिया गया है, ठीक है, तो याद रखेंगे संत कबीर नगर में मगहर पड़ता है। ये सारी डेटा दोस्तों यहां संबंधित है, लेकिन यहां सवाल अलग दे रहा है, कह रहा दोस्तों कि कबीरदास जी की भाषा कैसी, तो भाषा उनकी है दोस्तों पंचमेल खिचड़ी। कैसी भाषा दोस्तों, बहुत सारी भाषाओं का दोस्तों मिक्स है, इसीलिए उसे पंचमेल खिचड़ी कहा जाता है, ठीक है। क्योंकि कबीरदास जी के बारे में जब आप रचनाओं के बारे में पढ़ेंगे तो आप हमेशा दोस्तों मुख्यतः तीन रचना के बारे में पढ़ते हैं। आप पढ़ते हैं साखी के बारे में, आप पढ़ते हैं शब्द के बारे में, और आप पढ़ते हैं रमैनी के बारे में, ठीक है, साखी शब्द रमैनी और भी कई सारी रचनाएं हैं, लेकिन जो भी उनकी रचनाएं दोस्तों वो उनके शिष्यों ने उनका संकलन किया है और उनकी भाषा क्या बताई जाती है, पंचमेल खिचड़ी बनाई जा, बताई जाती है। तो जिन बच्चों ने अवधि ब्रज या देखिए राजस्थान हो गए नहीं तो राजस्थानी भाषा बोलेंगे कहां से, ब्रज भाषा का संबंध कहां से दोस्तों, जो मथुरा से संबंधित हो और जो कृष्णाश्रयी शाखा से संबंधित लोग होंगे वो। और आप वैसे भी जानते हैं कि अगर कबीरदास जी की बात करेंगे तो कबीरदास जी यह ज्ञान मार्गी शाखा के कवि माने जाते हैं, ठीक है, यह ज्ञान मार्गी शाखा के कवि माने जाते हैं, ये भगवान के ऊपर भरोसा ही नहीं करते थे, ठीक है। तो याद रखेंगे यहां पर आपका जवाब क्या होगा, तो जिन बच्चों ने ऑप्शन नंबर एक किया है वो बिल्कुल सही जवाब उनका है। आगे देखिए लिख रहा है एक भारतीय आत्मा किनको कहा गया दोस्तों, तो याद रखिएगा ये उपनाम है। क्या दोस्तों, यह उपनाम एक तरह से आप इसे समझ सकते हैं, जैसे सुमित्रानंदन पंत अलग हो जाएगा, रामधारी सिंह दिनकर, माखनलाल चतुर्वेदी और मैथिली शरण गुप्त। मैथिली शरण गुप्त जी को दोस्तों राष्ट्रकवि कहा जाता है, लेकिन यहां पर दोस्तों माखनलाल चतुर्वेदी याद रखेंगे, इनकी दो रचनाएं दोस्तों बड़ी फेमस हैं। एक हिम तरंगिनी परीक्षा में खूब पूछा जाता है, हिम तरंगिनी, क्या रचना दोस्तों, हिम तरंगिणी, हिम तरंगिणी और हिम किरीटिनी। कौन कौन सी दोस्तों, हिम तरंगिणी और हिम किरीटिनी, याद रखें दोस्तों ये दो रचनाएं हैं, बड़ी फेमस रचनाएं इनकी है। बाकी माखनलाल चतुर्वेदी जी का नाम याद रखेंगे, इन्हें क्या कहा जाता है, एक भारतीय आत्मा कहा जाता है, ठीक है। तो ये भी काफी शानदार सवाल था, ये मैं मान सकता हूं कि आपके लिए नया सवाल था, जिन बच्चों ने डिटेल में पढ़ा होगा वही इनके बारे में जानते होंगे। लिख रहा संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार संघ की राजभाषा, संघ मतलब हमारे भारत की राजभाषा हिंदी है और लिपि क्या है दोस्तों, देवनागरी लिपि है। तो ये बताता है दोस्तों तीन सौ तिरालीस एक, क्या बताता है दोस्तों, अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस का एक जो है दोस्तों इसका सब आर्टिकल आप कह सकते हैं, ये सब आर्टिकल एक दोस्तों इसके बारे में बताता है कि हमारी जो संघ है, संघ का तात्पर्य क्या दोस्तों, संघ जो है दोस्तों ये भारत है, ठीक है। भारत क्या है दोस्तों, ये राज्यों का संघ है। तो दोस्तों यहां पर भाषा कैसी, हिंदी है और लिपि कौन सी, देवनागरी लिपि। हम लोग किस लिपि में लिखते हैं, तो देवनागरी लिपि में लिखते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों जिन बच्चों ने ऑप्शन नंबर बी किया है उनका जवाब क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। लिख रहा है प्राकृत, संस्कृत, अपभ्रंश, पाली। देखिए आपको सिस्टम ये भी मैं कई बार पढ़ाया हूं, आप जाके देख सकते हैं चैप्टर दोस्तों भाषा और बोलियां, वहां जाके देखिए आपको पता चल जाएगा। सबसे पुरानी भाषा संस्कृत है दोस्तों, इसको आदि जन आदि जननी के रूप में कहा जाता है, क्योंकि दोस्तों ये अनेक भाषाओं का दोस्तों जन्म यहीं से हुआ, तो इसे जननी मान सकते हैं, ठीक है, क्या मान सकते हैं, जननी। संस्कृत के बाद दोस्तों क्या आया था, पाली भाषा आया था, ठीक है। महात्मा बुद्ध जी का दोस्तों पाली भाषा से संबंध है, क्योंकि इनके जो उपदेश हैं वो पाली भाषा में दिए गए हैं। उसके बाद दोस्तों प्राकृत भाषा आता है, ठीक है। प्राकृत में दोस्तों महावीर स्वामी जी के जैन जैनियों का संबंध दोस्तों यहां से प्राकृत से है। प्राकृत के बाद दोस्तों क्या आया है, याद रखेंगे अपभ्रंश आया है, और अपभ्रंश के बाद क्या आया दोस्तों, याद रखेगा खड़ी हिंदी बोली आ गया है, ठीक है। खड़ी हिंदी बोली का विकास हुआ है, जिसमें हम भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का नाम जानते हैं, ठीक है। तो याद रखेंगे इस प्रकार, क्योंकि आपसे पूछा था कि सबसे प्राचीनतम भाषा कौन सी है, तो जवाब क्या देना था दोस्तों, प्राचीनतम भाषा यहां पे आ जाएगा संस्कृत। तो जिन बच्चों ने संस्कृत जवाब दिया है उनका जवाब फिर से क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला दे रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी रचना या रचना संग्रह ब्रज भाषा में है। देखिए कई बार क्या होता है ना कि बहुत सारी चीजें जो हम नहीं पढ़े होते हैं वो भी दोस्तों हम एलिमिनेट करके बता सकते हैं। हो सकता है आपके दिमाग में ना आए कि भाई ब्रज भाषा से संबंधित कौन सी रचना नहीं है। एक बात बताओ, कबीर ग्रंथावली की रचना किसने किया होगा? जाहिर सी बात है भैया कबीरदास जी ने। और आप जानते हैं दोस्तों कबीरदास जी की भाषा कैसी थी? याद रखेगा पंचमेल खिचड़ी वाली भाषा थी। जब इनकी पंचमेल खिचड़ी की भाषा थी मतलब ब्रज भाषा तो जवाब हो नहीं सकता, ठीक है, यानी पक्का है कि ये इनका जवाब नहीं होगा। पद्मावत दोस्तों इसकी रचना किया है मलिक मोहम्मद जायसी ने, ठीक है, किसने किया है? मलिक मोहम्मद मोहम्मद जायसी ने दोस्तों इसकी रचना किया है, ठीक है। और इसी पे दोस्तों पद्मावती मूवी बनी है। अगर आपने पढ़ा होगा तो मैंने कई बार पढ़ा है कि मलिक मोहम्मद जायसी इनकी जितनी भी रचना है, चाहे पद्मावत कहिए, चाहे अखरावट कहिए, चाहे आखिरी कलाम कहिए, ये सारी रचनाएं दोस्तों उन्होंने अवधी भाषा में किया है। किस भाषा में दोस्तों? अवधी भाषा में। रामचरित मानस की रचना दोस्तों तुलसीदास जी ने किया है। किसने किया है? तुलसीदास जी। और तुलसीदास जी के सारे के सारे पद कैसे हैं दोस्तों? ये भी अवधी भाषा में है। तो जब ये तीन लोग अवधी भाषा वाले हैं तो जाहिर सी बात है दोस्तों रसखान, और वैसे भी दोस्तों रसखान का संबंध दोस्तों याद रखेंगे, रसखान जो है ये कृष्णाश्रयी शाखा के दोस्तों कवि थे, इसीलिए दोस्तों इनकी भाषा भी क्या थी दोस्तों, याद रखेंगे ब्रज भाषा का इस्तेमाल इन्होंने किया है। इस प्रकार दोस्तों आप यहां से पकड़ सकते थे ब्रज भाषा। देखिए ब्रज भाषा में जैसे रसखान का नाम आता है, खास करके रसखान का नाम आता है, ब्रज भाषा में दोस्तों सूरदास जी का नाम आता है, ब्रज भाषा में दोस्तों मीराबाई का नाम आता है। तीन चार लोग हैं दोस्तों जिनसे संबंधित सवाल पूछे जाते हैं और ये लोग ब्रज भाषाओं में अपनी रचनाओं को रचे हुए हैं, इसलिए याद भी किया जाता है। तो इस सवाल को भी याद रखेंगे। अगले सवाल पर आइए। देखिए इसका जवाब आपने क्या दिया कि निम्नलिखित में से किस कवि की काव्य भाषा ब्रज नहीं है? पूछ रहा दोस्तों किसकी ब्रज नहीं है। देखिए सूरदास तो ऐसे भी दोस्तों ब्रज भाषा के कवि हैं। सूरदास जी किसमें अपनी रचना करते? ब्रज में, क्योंकि कृष्ण से संबंधित हैं। बिहारी लाल भी जी दोस्तों याद रखेंगे भी ब्रज से संबंधित हैं, ठीक है। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी के बारे में बहुत सारे बच्चे नहीं जानते। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी दोस्तों वैसे आधुनिक गद्य का दोस्तों विकास इनके समय में हुआ है, लेकिन दोस्तों इनकी रचनाएं जो रही दोस्तों खड़ी हिंदी बोली में नहीं रही है। कुछ ज्यादातर रचनाएं दोस्तों याद रखेंगे, अधिकांश रचनाएं इनकी जो है, अधिकांश रचनाएं जो हैं वो ब्रज भाषा में है। यहां पर मैथिली शरण गुप्त जी करिएगा, मैथिली शरण गुप्त जी याद रखेंगे यहां पर आधुनिक आधुनिक खड़ी हिंदी बोली, जी हाँ दोस्तों खड़ी हिंदी बोली में दोस्तों इनकी रचनाएं हैं। खड़ी हिंदी बोली में दोस्तों इन्होंने रचनाओं को रचा है, याद रखेंगे। इसलिए दोस्तों ये अलग हो जाएंगे क्योंकि आपसे पूछा कि कौन से ब्रज भाषा से संबंधित नहीं है, ठीक है। तो इस प्रकार दोस्तों आपने ये जवाब दे दिया। आगे बढ़िए, अगला सवाल देखिए, लिख रहा मानसरोवर। ये तो बड़ा शानदार सा दोस्तों मानसरोवर दोस्तों याद रखेंगे एक स्टोरी है दोस्तों, कविता कहानी है। स्टोरी मतलब क्या दोस्तों, कहानी है जो कई पार्ट में रिलीज हुआ है, शायद आपको न जानकारी। बहुत सारे बच्चों ने यहाँ गलत जवाब दिया, जयशंकर प्रसाद भी गलत है, कृष्णा सोबती भी गलत है, हरिशंकर परसाई गलत है। सही उत्तर क्या दोस्तों, प्रेमचंद। एक्चुअली जब हम प्रेमचंद जी के बारे में पढ़ते हैं ना तो हमारा ध्यान हमेशा कहाँ होता है दोस्तों, वही गोदान पर, गबन पर होता है। कहां पर होता है दोस्तों, गोदान हो गया, गबन हो गया, या फिर और क्या हो गया दोस्तों, नमक का दरोगा हो गया, ठीक है, नमक का नमक का दरोगा हो गया, मंगलसूत्र हो गया, ठीक है, मंगलसूत्र हो गया। हमारा ध्यान कहाँ जाता है दोस्तों, हमेशा यहीं पर रहता है। तो अगर आपने दोस्तों जानते होंगे मानसरोवर जो कहानी है दोस्तों किसने लिखा है, मुंशी प्रेमचंद जी की रचना है, इसको याद रखेंगे। प्रेमचंद जी भी दोस्तों कहाँ से संबंधित हैं, ये भी बनारस की धरती से संबंधित हैं, तो ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। आगे लिख रहा है कि निम्नलिखित में अपादान कारक का प्रयोग किया गया, आपको बताना है कि कहां पर अपादान कारक का प्रयोग नहीं हुआ, ठीक है। देखिए मैंने आपको बताया था कि अपादान कारक का जो चिन्ह होता है दोस्तों से होता है, लेकिन इस से का तात्पर्य दोस्तों हमेशा किससे होता है, अलगाव से होता है। अलगाव के साथ साथ दोस्तों याद रखेगा, मैंने यहां बताया था डर से भी होता है, भय से भी हो सकता है, लज्जा से भी हो सकता है, या दोस्तों दूर जाने के संबंध में भी होता है, ठीक है, दू, दूरी के संबंध में, ठीक है, दूरी के संबंध में भी होता है, ठीक है। इस तरह से पढ़ा था। यहां पे लिख रहा है कि बिल्ली छत से कूद पड़ी, यानी छत से दूर हो गई, वह चूहे से डरता है, तो याद रखेगा डर हो गया। हिमा ये गंगा या यमुना हिमालय से निकलती है, भी से हो जाएगा। पिताजी कार से गए थे, कार एक माध्यम है, और कार यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर जो से लगा है कार के संबंध में, कर्ता ने कर्म को करण से होगा। यहां पर कौन सा कारक है दोस्तों, यहां पर करण कारक है, ठीक है। तो याद रखेगा जिन बच्चों ने ऑप्शन नंबर चार चूज किया है उनका जवाब तो सही है, क्योंकि यहां पर अपादान नहीं है। सवाल क्या पूछा है, सवाल ये पूछा कि कहां पर अपादान नहीं है, वही आपको बताना था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, अगला सवाल देखिए। लिख रहा है कि से किस कारक चिन्ह का दोस्तों है, तो संबोधन में दोस्तों हे हो अरे होता है, क्या होता है, हे हो अरे, इस तरह के शब्द आते हैं, ठीक है। कर्ता ने कर्म को, कर्म में क्या होता है दोस्तों, कारक चिन्ह के होता है। अधिकरण में क्या होता है दोस्तों, चाहे में होता है चाहे पर होता है। अपादान में क्या होता है दोस्तों, से होता है। तो जवाब क्या होगा दोस्तों, से होगा, क्योंकि यहां पूछा है कि विभक्ति चिन्ह किससे दोस्तों, तो याद रखेंगे से का विभक्ति। देखिए से जो शब्द है दोस्तों, ये कर्ता ने कर्म को करण से, यहां करण कारक भी होता है, करण कारक भी होता है, और यहां अपादान भी होता है, ठीक है, अपादान भी होता है। अपादान कब होता है, जब अलगाव के संदर्भ में से दिया हो तब होता है, जो पीछे बताया गया। और करण कारक कब होता है दोस्तों, जब कोई माध्यम की बात करे तब होता है। कई बार दोस्तों मैंने अपनी क्लास में यहां पर आपको इंडिकेट किया है, समझाया है, पढ़ाया है, ठीक है। आप एक बार सर्च करके वीडियो देखेंगे या जो रेगुलर पढ़ते होंगे उनको पता होगा सारे चीज में से कोई भी ऐसा नहीं जो बाहर से आया हो, ठीक है। समझौता याद रखेगा, समझौता में अगर हम बात करें मूल शब्द की तो याद रखेगा मूल शब्द क्या दोस्तों, समझ जो शब्द है दोस्तों ये आपका मूल शब्द है। क्या दोस्तों, समझ क्या हो जाएगा, मूल शब्द है। और प्रत्यय कहां लगता है दोस्तों, प्रत्यय हमेशा कहां लगता है, अंत में लगता है, ठीक है। कहां लगता है, याद रखेंगे शब्द के अंत में लगता है। प्रत्यय कहां लगता है दोस्तों, शब्द के अंत में लगता है। इस प्रकार दोस्तों समझ में औता शब्द लग गया, समझौता हो गया। ये झौता या ता या आ मत करेगा, औता लगाइएगा, आपको समझ में आ जाएगा। यहां पर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़िए, निम्नलिखित में से व्यष्टि शब्द का विलोम क्या दोस्तों, तो बार बार हम लोगों ने पढ़ा है कि व्यष्टि का विलोम क्या होता है, याद रखेंगे समष्टि होता है। व्यष्टि का क्या हो जाता है दोस्तों, समष्टि हो जाता है। इस प्रकार दोस्तों समष्टि हो जाएगा। दृष्टि मत करेगा, वृष्टि भी मत करेगा, अक्ष भी मत करेगा, ठीक है। तो ये सब गलत ऑप्शन है, ध्यान देंगे। लिख रहा निम्नलिखित में से कौन सा समास का प्रकार सही नहीं है, जो सही नहीं है दोस्तों उसका चुनाव करना है। लिख रहा विद्या भंडार, विद्या का भंडार यानी तत्पुरुष समास बिल्कुल सही है। यथा नियम यथा शब्द से कई सारे शब्दों का निर्माण कर सकते हैं, यथाक्रम यथावत यथानुसार, ठीक है। तो यथा क्या हो जाएगा, अव्ययी भाव समास हो जाएगा। पंचवटी याद रखेंगे पंच शब्द में क्या द्विगु समास है, ये भी सही हो जाएगा। पर्णकुटी मत करेगा दोस्तों, पर्णकुटी में जो द्विगु दे रहा है दोस्तों ये गलत है। पर्णकुटी क्या कहा जाता है दोस्तों, याद रखेगा पर्ण की कुटिया, पर्ण मतलब क्या हो जाएगा, पत्तों, ठीक है, पत्तों की कुटिया, ठीक है, पत्तों की कुटिया। अगर आप एक्सप्लेन भी करते हैं दोस्तों तो याद रखेगा क्या हो जाता है दोस्तों, यहां पर तत्पुरुष समास आ जाता, क्या आता, तत्पुरुष आना चाहिए। और यहां क्या दे रहा है दोस्तों, द्विगु समास दे रहा है, ये गलत दे रहा है। इस प्रकार दोस्तों यही आपका सही जवाब हो जाएगा, क्योंकि सवाल यही पूछा है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है। हम चूड़ियां पहन रहे हैं दोस्तों, ये क्या है, देखिए पहन रहे हैं, अभी पहनना समाप्त नहीं हुआ है। अगर वर्तमान में कोई कार्य समाप्त नहीं हुआ, जैसे मैं कहूं मैं पढ़ा रहा हूं, आप पढ़ रहे हैं, कोई देख रहा है, कोई लिख रहा है, कोई दौड़ रहा है, कोई भाग रहा है, कोई खा रहा है, कोई पी रहा है, कोई सो रहा है, तो क्रिया भी समाप्त नहीं है। अगर याद रखेंगे पहचान क्या होता है दोस्तों, अगर या यदि यदि क्रिया की समाप्ति न हो, क्रिया की समाप्ति समाप्ति न हो न हो तो उसे क्या कहते हैं दोस्तों, उसे अपूर्ण कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, अपूर्ण। और क्योंकि दोस्तों यहां रहे हैं लिखा है, ठीक है, या अगर कह देता कि हम सो रहे थे तब तो दोस्तों क्या हो जाता, अपूर्ण भूत हो जाता। यहां है कहा है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, अपूर्ण वर्तमान हो जाएगा, ठीक है, अपूर्ण वर्तमान हो जाएगा। तो बहुत आसान है दोस्तों, यहां पर सीधा सीधा क्या करना था, अपूर्ण वर्तमान काल हो जाता। बाकी के ऑप्शन क्या थे, गलत थे। सिर्फ और सिर्फ आपको परेशान करने के लिए इस तरह के ऑप्शन दिए जा रहे हैं, आप फटाफट मैच करा लीजिए, ठीक है। आगे देखिए लिख रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा संधि विच्छेद दोस्तों सही है, ठीक है, कौन सा संधि विच्छेद सही है, आपको केवल बताना था सही वाला, ठीक है। बहुत सारे बच्चों ने जल्दीबाजी में हम महाविद्यालय का महाधन विद्याधन लय कर लिया, गलत है भैया। क्या होना चाहिए, यहां अगर आप महा को अलग भी कर रहे हो तो विद्याधन आलय करो ना, विद्याधन क्या होता है, आलय होता है, और यहां पर लय कर रहा दोस्तों तो लय तो गलत होगा ना, इस वजह से गलत हो जाएगा। मधुधन अरि दोस्तों बिल्कुल सही है। अच्छा यहां पर अगर हो भी जाता तो दोस्तों संधि कौन सी रहती, याद रखेंगे यहां पर दीर्घ स्वर संधि रहती, और यहां पर कौन सी स्वर संधि दोस्तों, याद रखेंगे यहां पर यण स्वर संधि है। महर्षि में दोस्तों महाधन ऋषि नहीं होता, क्या हो जाता है, याद रखेंगे महाधन ऋषि होता है। क्या होता है दोस्तों, महाधन ऋषि होता है, इस वजह से गलत कर रहा है। व्याकुल में भी क्या कर लेते हैं दोस्तों, याद रखेंगे विधन आकुल करते हैं ना, व्याकुल का क्या होता है, विधन आकुल होता है। जैसे व्याकरण का क्या करते हैं बताइए, व्याकरण का संधि विच्छेद आप क्या करते हैं, यही करते हैं ना, विधन आकरण। क्या करते हैं, विधन आकरण करते हैं। इन दोनों में दोस्तों क्या हो जाता है, आपका यण स्वर संधि आता, ठीक है। लेकिन दिक्कत इस बात की है कि आ, सही कर नहीं रहा है, यहां पर व्याधन कुल कर रहा है तो कुल तो सही है, आकुल होना चाहिए भी नहीं सही है, व्या भी नहीं सही, तो इस वजह से दोस्तों ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। तो सही क्या निकला, मध्वरी। ये भी आपको डिटेल में पढ़ाएगा तो इसको भी याद रखेगा, ठीक है। सही शब्द सब पकड़ते चलिए। लिख रहा है निम्नलिखित, निम्नलिखित कर लीजिए, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा अर्थालंकार का एक प्रकार है। अर्थालंकार का प्रकार कौन है दोस्तों, तो याद रखेगा रूपक अलंकार हो गया, ठीक है। रूपक अलंकार किसका प्रकार है, अर्थालंकार का। अरे भाई रूपक हो गया, उपमा हो गया, सब किसमें आते हैं, अर्था में आते हैं ना, तो याद रखेंगे। तो सिंपल सा सवाल था, क्योंकि आप जानते हैं दोस्तों अर्थालंकार शब्दालंकार दो ही अलंकार होते हैं। शब्दा में दोस्तों ये तीनों किसमें आ जाते हैं दोस्तों, याद रखेंगे शब्दालंकार के भेद हैं। किसके भेद हैं दोस्तों, ये शब्दालंकार के भेद हैं। और ये वाला दोस्तों क्या है, ये अर्थालंकार है, ठीक है। तो इस तरह से इसे याद रखेंगे। आगे बढ़िए, लिख रहा निम्नलिखित में से मौन, भौन नहीं दोस्तों, इसको सही करेगा। यहां पे लिखा दोस्तों मौन, क्या लिखा दोस्तों? मौन। मौन और संपन्न का सही विलोम शब्द क्या है बताइए। तो देखिए अगर मौन लिखा है, समझिए बात को, मौन मतलब क्या होता है दोस्तों? एकदम चुप। मौन का मतलब क्या है? मौन का मतलब होता है मूक, मूक मतलब न बोलने वाला, ठीक है। तो इसका विलोम क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका विलोम हो जाता है वाचाल। क्या हो जाता है? वाचाल मतलब क्या होता है? अधिक बोलने वाला। या इसका विलोम क्या हो सकता है दोस्तों? मुखर। मुखर माने भी क्या होता है? अधिक बोलने वाला। या इसका विलोम क्या हो सकता है? अधिवक्ता। अधिवक्ता माने भी क्या होता है? अधिक बोलने वाला। ये सब इसके विलोम है। यहां पर दोस्तों ये मूक तो दोस्तों इसका अर्थ ही बता रहा था, मौखिक है नहीं, भाषण है नहीं, क्या हो जाता दोस्तों? मुखर हो जाता। और ऊपर से दोस्तों आप जानते हैं कि संपन्न का विलोम क्या हो जाता है? तो संपन्न का विलोम क्या हो जाता है भैया? विपन्न हो जाता है। संपन्न क्या क्या हो जाता है? विपन्न हो जाता है। मैंने पढ़ाया था लास्ट टाइम कि लास्ट का मैच करा लेंगे तो भी आपको आपका आंसर मिल जाएगा। इस तरह से दोस्तों यही आपका जवाब होगा, ऑप्शन नंबर फोर यानी डी वाला सही उत्तर है। आगे देखिए लिख रहा था दोस्तों, कब कहूं कबहू क हो यही रहनी रहोगो, श्री रघुनाथ कृपाल कृपा ते संत सुभाव गहगो, जथा लाभ संतोष सदा कहूँ सो कछु न चाहोगो, परहित निरत निरंतर मन क्रम वचन नेम निवहुंगो। उपर्युक्त पंक्तियों में दोस्तों कौन सा रस है ये बताना। देखिए रस को पकड़िए, अगर आपको समझ में नहीं भी आ रहा था परीक्षा में कि सर इसका हम क्या करते हैं, तो यहां से मैच करा लेते। देखिए क्या आपको इसको पढ़ने से आपके रोंगटे खड़े हो रहे हैं? यार वीर रस का स्थायी भाव क्या होता है दोस्तों? उत्साह होता है। क्या आपको पढ़ने से कोई उत्साह महसूस हो रहा है? नहीं हो रहा है, यानी ये उत्तर नहीं हो सकता। दूसरा क्या दोस्तों? रौद्र। रौद्र का स्थायी भाव क्या होता है दोस्तों? क्रोध होता है। क्या आपको यहां पर किसी तरह का क्रोध नजर आ रहा है? ठीक है, क्रोध भी नहीं नजर आ रहा है। क्या आपको किसी तरह का भय नजर आ रहा है? नहीं, भय संबंधी भी कोई बात नहीं है, ठीक है। तो याद रखेंगे यहां पर क्या दोस्तों? शांत रस है, ठीक है। और शांत रस का स्थायी भाव क्या होता है दोस्तों? निर्वेद होता है। क्या होता है दोस्तों? निर्वेद होता है, ठीक है। इस तरह से आपको समझना चाहिए था। तो तीन अगर उत्तर नहीं है तो जो एक ऑप्शन बचा है भाई वही तो उत्तर बन सकता है। तो याद रखेंगे क्योंकि यहां दोस्तों निरंतर मन क्रम वचन नेम निहंगो यानी परहित करने की बात कर रहा है, संतोष करने की बात कर रहा है, तो इस संतोष वगैरह की बात दोस्तों शांति से होती है, ठीक है। यहां भयानक और वीर रस से संबंध इसका नहीं, इस तरह से भी आप निकाल सकते थे अगर आप चाहते तो। बीसवां सवाल बहुत सारे बच्चों को लगा कि बड़ा कठिन सवाल है, ठीक है। सवाल लिख रहा था दोस्तों श्रृंगार रस का कौन सा उदाहरण है यह बताना था। श्रृंगार रस ढूंढना था तो दोस्तों श्रृंगार रस जहां भी होगा वहां नायक नायिका का या तो मिलन होता दिखा होगा या तो दोस्तों विरह वेदना दिख रही होगी, यही पहचान है श्रृंगार की। अब पहला वाला अगर आपने पढ़ा कि उद्वेलित कर अश्रु रश्मियां हृदय चिताएं धधका धद धधका कर महा महामारी प्रचंड हो फैल रही थी इधर उधर। अब इसको पढ़ के तो दोस्तों कहीं से नायक नायिका की बात नहीं हो रही, बल्कि चिता वगैरह को देख करके दोस्तों यहां पर क्या हो रहा है दोस्तों, या तो किसी आपके मन में आना चाहिए कि सर या तो चिता वगैरह को देख करके सर यहां भयानक रस की अनुभूति हो रही है, या सर यहां पर क्या हो रहा है दोस्तों, या विभत्स रस की अनुभूति हो रही है, ठीक है। तो हम मानते हैं कि आपके दिमाग में थोड़ा थोड़ा सही नजर आ। देखिए मैं आपके पैटर्न पे समझा रहा हूं सवालों को, मैं चाहता तो इसको एक्सप्लेन करके अलग तरीके से समझा सकता था, लेकिन मुझे सवालों को इस तरह से समझाना है कि आपके स्तर पर आकर आपको समझा देना है, ठीक है। तो अगर आप ऐसा सोचते तो सही सोचते एक पल के लिए, लेकिन यहां सवाल तो श्रृंगार का था, यानी मामला इससे संबंधित नहीं है, ठीक है। लिख रहा पास ही मिलकर उगी है, बीच में अलसी हठीली, देह की पतली कमर की है, ठीक है, लचीली, नीले फूले फूल को सर पर चढ़ाकर कह रही है जो छुए यह दूं हृदय का दान उसको, ठीक है, यानी जो इसको छू लेगा, किसको, इस नीले टोपी को, उसी को हम क्या कर देंगे, अपने हृदय का दान कर देंगे। दोस्तों अलसी का पौधा ही हमेशा सरसों के पास अपने आप उगाता है, ठीक है, ठीक है, घास पतवार में होते हैं तो अपने आप उगाता है, और उसी का दोस्तों संबंध यहां बताया जा रहा है, उसी की बात की जा रही है। यहां पर पतली कमर पे अगर आपकी नजर चली गई होती, या हृदय पर दोस्तों हृदय को दान देने की नजर चली गई थी, या छूने के चला गया होता, तो भी दोस्तों आप समझ जाते कि निश्चित रूप से यहीं पर श्रृंगार रस छिपा हुआ है, और आराम से दोस्तों आप इसको सही कर सकते थे, ठीक है। बी वाला ही उत्तर यहाँ पे सही होगा। तीसरा पढ़ लीजिए, गिरता न कभी चेतक तन पर राणा प्रताप का कोड़ा था, वह दौड़ रहा था अरे मस्तक पर या आसमान का घोड़ा था। इसको पढ़ करके दोस्तों आपको उत्साह का भाव नजर आ रहा होगा, तो यहां पर दोस्तों याद रखेंगे वीर रस से संबंधित है। पानी केरा बुदबुदा असमानस की जात देखत ही छिप जा जाएगा ज्यों तारा पर भात। दोस्तों यहां पर क्या दोस्तों, यहां पर भी क्या है, शांत रस है, और याद रखेंगे कबीरदास जी की लाइन है। किसकी लाइन दोस्तों, ये किसकी लाइन दोस्तों, ये कबीरदास जी की लाइन है, ठीक है, इसको भी याद रखेंगे। तो आपको ढूंढना था श्रृंगार रस, तो जिन बच्चों ने ऑप्शन नंबर दो चूज किया है उनका जवाब सही है, बाकी लोगों को जरूरत है मेहनत करने की। निम्नलिखित में से कौन सा वर्तनी शुद्ध है? तो बहुत आसान है दोस्तों, आशीर्वाद गलत लिखा, बीसों बार दोस्तों आपको समझाया हूं, आशीर्वाद में बड़ी की मात्रा लगाइए, क्या लगाइए दोस्तों, बड़ी की मात्रा, और ये हमेशा उड़ने वाला र कहां रहेगा दोस्तों, व के ऊपर रहेगा, ये आप ध्यान दीजिएगा। कई बार मोटे मोटे पेन से दोस्तों आपको लिखा हूं, याद रखेंगे ऑप्शन नंबर सी दोस्तों यहां पर सही हो जाएगा, बाकी का ऑप्शन गलत है, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा है निम्न में से कौन से विकल्प में पर्यायवाची युग्म क्या है दोस्तों, सही नहीं है, ठीक है। सरोवर पुष्कर, देखिए पुष्कर और सरोवर दोस्तों ये किसका मतलब है दोस्तों, याद रखेगा ये तालाब को कहा जाता है। किसे कहा जाता है, तालाब को कहा जाता है। तालाब को दोस्तों याद रखेंगे तड़ाग भी कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, तालाब को क्या कहते हैं, तड़ाग भी कहते हैं, सरोवर भी कहते हैं, पुष्कर कहते हैं, झील कहते हैं, ये उसी की पर्यायवाची है। फड़ या उरग दोस्तों ये सर्प को कहा जाता है। किसे कहते हैं दोस्तों, फड़ या उरग किसे कहा जाता है, सर्प को। ये जलद या अम्बुद दोस्तों यहां पर क्या हो गया, गलत किया, ये याद रखेगा। पुरंदर किसे कहते हैं दोस्तों, याद रखेगा इंद्र को कहा जाता है, इंद्र को, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों सब तो सही है, यहां पर जो गलत है उसे समझ जाइए। अगर मैं बताऊं यहां पर जलधि, मैंने कई बार आपको बताया कि अगर जल की पर्यायवाची में या तो धी शब्द दिख जाए या निधि शब्द दिख जाए तो याद रखेगा वो समुद्र की पर्यायवाची। किसकी पर्यायवाची है, समुद्र की। वहीं दोस्तों क्या लिख रहा है, अंबु द लिख रहा है। यहां पर अंबु जल को कहा जाता है और द लगने की वजह से दोस्तों कहीं पर भी अगर द लग गया है जल की पर्यायवाची के साथ तो याद रखेंगे दोस्तों वो बादल की पर्यायवाची बन जाता है, ठीक है। तो यहां पर तो दोस्तों दोनों अलग अलग हैं, ठीक है, एक बादल की बात कर रहा है और एक सम, एक समुद्र की बात कर रहा है, इस तरह से यह पर्यायवाची गलत हो गया, ठीक है। तो यहां पर इसीलिए इसको मैंने टिक कर लिया, ये इसी कारण से था, ठीक है। आगे बढ़िए, अगला सवाल देखिए, लिख रहा है कि निम्नलिखित में से तत्सम शब्द दोस्तों कौन सा बताइए। तत्सम शब्द वे होते हैं दोस्तों जो डायरेक्ट दोस्तों कहां से आ गए हो, जो डायरेक्ट कहां से आ गए हो, संस्कृत से ले लिए गए हो, उसी को हम क्या कहते हैं दोस्तों, तत्सम कहते हैं। और जिसका रूप परिवर्तित हो गया उसे तद्भव कहते हैं। तो यहां पर देखिए झरना, झरना तो दोस्तों तद्भव है, कटहल भी क्या दोस्तों तद्भव है, कृपा जो शब्द है दोस्तों याद रखेंगे ये क्या है, ये आपका तत्सम शब्द है। कृपा क्या दोस्तों, ये आपका तत्सम शब्द है, याद रखेंगे। और कृपा का तद्भव क्या हो जाएगा, याद रखेंगे कृपा हो जाता है, ठीक है। और वो भी कृपा, कृपा को दोस्तों क्या मानते हैं, कृपा को याद रखेंगे यहां पर क्या मानते हैं, तद्भव मानते हैं, ठीक है। बहुत सारे बच्चों ने यहां कटहल किया, कटहल का देखिए कंठफल होता है, क्या होता है दोस्तों, कटहल का कंठफल होता है। और ये कंठफल क्या दोस्तों याद रखेंगे तत्सम शब्द है, याद रखेंगे। तो जिन बच्चों ने कंठफल को नहीं सुना वो ध्यान देंगे। मकड़ी का भी दोस्तों गलत हो जाएगा, मकड़ी का दोस्तों क्या हो जाता है, मरकटी हो जाता है, ठीक है, मरकटी हो जाता है, याद रखेंगे। मरकटी शब्द क्या दोस्तों, यह भी आपका तत्सम शब्द है, ठीक है। और झरना भी क्या है दोस्तों, तद्भव शब्द है, क्योंकि झरना का निर्झरणी हो जाता है, क्या हो जाता है दोस्तों, निर्झरणी, ठीक है, निर्झरणी हो जाता है। तो याद रखेंगे इस तरह से दोनों ऑप्शन में तीनों गलत हैं दोस्तों। कृपा जो शब्द है वही दोस्तों आपका सही जवाब है। आगे बढ़िए, लिखना निम्नलिखित में से सलाका का तद्भव रूप क्या दोस्तों, कई बार ये भी पढ़ाया हूं, सलाका का तद्भव क्या होता है, सलाई होता है, ठीक है, सिलाई मत करेगा, सलाई कहते हैं, ठीक है, याद रखेंगे। सलाका का क्या हो जाता है दोस्तों, सलाई होता है, इसको ध्यान रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़िए, निम्नलिखित में से तत्सम और तद्भव का कौन सा युग्म सही नहीं है दोस्तों, वो पहचानना है। तो वर्तिका को बत्ती भी कहते हैं या वर्तिका भी कहते हैं, बहू को बधू कहते हैं, सही है, ठीक है। पौत्र को पुत्र नहीं कहते दोस्तों, याद रखेंगे पुत्र को कहते हैं। किसे कहते हैं दोस्तों, पुत्र को क्या कहते हैं दोस्तों, पुत्र कहते हैं, पुत्र को पुत्र कहते हैं, ठीक है। तो याद रखेंगे यहां पौत्र लिख दिया, पौत्र का मतलब तो पोता हो जाएगा ना, पौत्र का तात्पर्य क्या हो जाएगा दोस्तों, पोता हो जाएगा। तो ये दोस्तों गलत कर दिया, ठीक है, यहीं पर बाकी सही है। वणिक का बनिया होता है, ये भी सही है जाएगा, ठीक है। तो याद रखेंगे बाकी सही है, जो गलत है वो ऑप्शन नंबर सी दोस्तों गलत है। देखिए जिन बच्चों ने हमारा फाउंडेशन बैच ज्वाइन किया होगा निश्चित रूप से उनके बहुत सारे सवाल सही होंगे। और आज बहुत सारे बच्चों का कॉल भी आया कि सर हमने लिया था बैच और उसकी वजह से दोस्तों हमारे सभी के सभी सवाल सही हुए, ठीक है। तो देखिए आपसे कहा भी गया है कि आइए आप इस बैच को ज्वाइन करें। इस बैच का एक अलग ही दोस्तों काम है, ये आपको उस लेवल पर तैयार करता है कि आप बार बार हिंदी मत पढ़िए। आपकी आदत क्या ना, आप दस बार परीक्षा देंगे तो दस बार हिंदी पढ़ने चलते हैं। मेरा काम क्या है, मैं सोचता हूं कि आप एक बार पढ़िए, एक बार विषय पे ऐसा कमांड बना लीजिए कि भारत का कोई भी एग्जाम हो, किसी भी एग्जाम को लेकर के आपके मन में डर भय नहीं होना चाहिए कि अब आगे क्या होगा, नहीं, वो भावना नहीं होना चाहिए, चाहे एग्जाम कोई भी हो। इसलिए मैं कहता हूं तैयारी एक बार करिए, बार बार मत करिए, ठीक है। चलिए आगे आ जाइए। लिख रहा तरन तनुजा तटतमाल तरवर बहुतेरे त त त त, जहां बार बार आता है रिपीटेशन होता वहीं क्या होता है दोस्तों, अनुप्रास अलंकार होता। समझाया हूं, चाहे पहले वाला रिपीट कर ले चाहे अंतिम वाला वर्ण रिपीट कर ले तो भी दोस्तों क्या हो जाता, अनुप्रास अलंकार के भेद में ही हुआ था। तो इस प्रकार दोस्तों अनुप्रास जिन्होंने किया उनका जवाब बिल्कुल सही है, ठीक है। तो याद रखिएगा क्यों सही है, तो कारण सिर्फ एक है दोस्तों, याद रखिएगा अगर वर्ण, वर्ण का प्रथम, अगर, अगर वर्ण का प्रथम नहीं, अगर प्रथम वर्ण, ठीक है, अगर क्या हो जाए दोस्तों, प्रथम वर्ण में क्या हो जाए दोस्तों, याद रखेगा यहां पर रिपीट होने लगे, क्या होने लगे दोस्तों, रिपीट होने लगे, तो बस उसकी पहचान क्या है कि वो हमेशा क्या हो जाएगा, अनुप्रास अलंकार हो जाता। अपनी भाषा में सीखिए, किताब में क्या लिखा है, कितना डिफिकल्ट लिखा वो आपको नहीं समझना है। हर चीज को जब आप अपनी भाषा में पढ़ना शुरू कर देते हैं तब ऑटोमेटिक चीजें सही होने लगती है। किस वाक्यांश के लिए प्रयुक्त शब्द सार्थक है, लिख रहा है क्षण में नष्ट होने वाला क्षतिपूर्ति नहीं कहते हैं, ठीक है। क्षतिपूर्ति तो दोस्तों नुकसान के बदले जो पेमेंट होता है उसे क्षतिपूर्ति कहते हैं, ठीक है। क्षण में जो नष्ट हो जाता है दोस्तों उसे क्या कहते हैं, उसे नश्वर कहते हैं। क्या कहते हैं, नश्वर, यानी जल्दी नष्ट हो जाने वाला, ठीक है। बिना वेतन के जो काम करता है उसे क्या कहते हैं, अवैतनिक, और जो वेतन पे काम करता है उसे वैतनिक कहते हैं, ठीक है। तो वैतनिक और अवैतनिक दोनों याद रखेगा। व्याकरण जानने वाले को दोस्तों वीर प्रसू नहीं कहते, व्याकरण जानने वाले को वैयाकरण कहते हैं। क्या कहते हैं, वैयाकरण कहते हैं। वीर प्रसू किसे कहते हैं दोस्तों, तो वीर पुत्र को जन्म देने वाली मां को कहते हैं। वीर पुत्र को, वीर पुत्र को जन्म देने वाली मां, जन्म देने वाली मां को दोस्तों क्या कहते हैं, याद रखेगा, उसे कहते हैं दोस्तों वीर प्रसू, ठीक है। सर्वज्ञ उसे कहते हैं जो सब कुछ जानता हो, ठीक है, सब जो, जो सब कुछ, सब कुछ जानता हो, जानता हो उसे क्या कहते हैं दोस्तों, उसे सर्वज्ञ कहते हैं। जिसकी, जिसमें सबकी सम्मति दोस्तों उसे नहीं, ठीक है। तो याद रखेंगे यहां पर एक ही उत्तर सही, ऑप्शन नंबर बी दोस्तों आपका राइट आंसर होगा, इसे आप ध्यान देंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। लिख रहा प्रत्युत्पन्नमति, ठीक है, यानी जिसकी बुद्धि में तुरंत नई सूझ उत्पन्न हो जाए उसे क्या कहते हैं, प्रत्युत्पन्नमति कहते हैं। उत्तर न देने की क्षमता वाला गलत है, जो फिर से उत्पन्न हुआ गलत है, जो तत्काल शांत हो जाए भी गलत है। ऑप्शन नंबर एक ये अनायास के ऑप्शन है, इसका कोई अर्थ नहीं है। ऑप्शन नंबर एक दोस्तों याद रखेंगे सही जवाब है। लिख रहा है ठठेरा, ठठेरा शब्द का स्त्रीलिंग आपसे पूछा था दोस्तों, किसका, ठठेरा का, तो क्या हो जाएगा, कुछ बच्चों ने ठठेरी किया था, और मैं बता दूं कई जगह गूगल, गूगल में ठठेरा का जब आप गूगल करेंगे ना ठठेरा का, तो कई बार दोस्तों वहां पे क्या दिया, ठठेरी भी देता है, लेकिन दोस्तों ये गूगल देता है, हमें गूगल नहीं लेके चलना है, ठीक है। हमें क्या लेके चलना है, हमें वाकई में जो किताबों में जो ऑथेंटिक किताब है दोस्तों उसमें जब आप पढ़ेंगे तो ठठेरा का क्या मिलेगा, याद रखेंगे ठठेरिन मिलेगा, और जिन बच्चों ने ठठेरिन किया है उनका जवाब ही सही है, ये गूगल वूगल के चक्कर में मत पड़िए, ठीक है। तो ठठेरा का क्या हो जाएगा, ठठेरिन होगा, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे लिख रहा है दोस्तों, अच्छा हमेशा याद रखेगा स्त्रीलिंग बनाते समय ना एक पहचान है न की, जैसे गुप्ता का गुप्ताइन, जैसे ठाकुर का ठकुराइन, ठीक है। आप देखिए खोल के, ठठेरा का ठठेराइन, लाला का ललाइन, ठीक है। तो हमेशा दोस्तों आपको ये मिलेगा, हमेशा न एक कॉमन मिलता प्रायः, देखिए हर केस में हम नहीं कहते, ठीक है, लेकिन प्रायः दोस्तों आपको क्या मिलेगा, ये मिलेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आंखों का तारा होना, ये जो मुहावरा है इसका अर्थ क्या है, तो अति प्रिय होने को दोस्तों आंखों का तारा कहते हैं। जो व्यक्ति आंखों का तारा होता है उसे क्या कहते हैं? अति प्रिय कहते हैं। भैया हमारे यहाँ जैसे माँ बाप के लिए उनके पुत्र क्या होते हैं? आंखों के तारे होते हैं, इसलिए दोस्तों यहां पर क्या करेंगे? ये अति प्रिय करिएगा, यही जवाब सही है। मान न मान मैं तेरा मेहमान, इस कहावत का अर्थ क्या है? लोकोक्ति दोस्तों याद रखेंगे। मान न मान मैं तेरा मेहमान है क्या दोस्तों? यह लोकोक्ति है, और लोकोक्ति में इसका अर्थ क्या होता है? तो मेहमान नवाजी करना नहीं, मेहरबानी करना नहीं, जबरदस्ती गले पड़ना, यानी कोई व्यक्ति किसी गले जबरदस्ती पड़ गया है उसी को कहते हैं मान न मान मैं तेरा मेहमान, ठीक है। तो याद रखेगा ऑप्शन नंबर सी यहां पर होगा। निम्नलिखित में से वाक्य के शुद्ध रूप का चयन कीजिए। लिख रहा वन में प्रातः काल का दृश्य बहुत ही सुहावना होता है। वन में प्रातः काल के समय देखिए काल और समय का एक ही मतलब है, तो रिपीटेशन हो रहा है तो गलत हो जाएगा। फिर से काल समय, फिर से काल समय, तो सभी सवालों में दोस्तों काल समय दिया था। अगर आपने हमारे साथ वाक्य शुद्धि चैप्टर पढ़ा होगा तो निश्चित रूप से इस सवालों को चुटकी में आपने हल कर दिया होगा, ये आपको पता होगा। तो ऑप्शन नंबर एक दोस्तों यहां पर सही हो जाएगा। कह रहा किस विकल्प में सभी शब्द क्या है दोस्तों? तद्भव है। बहुत सारे बच्चों ने यहां भी गलती किया है, याद रखेंगे इसमें से जो सही जवाब था दोस्तों वो था छकड़ा, काजल और खेत, क्योंकि तद्भव आपसे पूछा था तो जो छकड़ा होता है आप उठा के देख लो वीडियो मैंने पढ़ाया, छकड़ा को क्या कहते हैं? सकटा कहते हैं। एकदम आखिरी वीडियो खोल के देखना अभी दो तीन दिन पहले का, ठीक है, याद रखेंगे। दूसरा दोस्तों काजल का क्या हो जाता है? तो काजल का हो जाता है कज्जल। क्या हो जाता है दोस्तों? कज्जल। क्या हो जाता है दोस्तों? काजल का कज्जल हो जाता है। इसी तरह खेत का क्या होता है दोस्तों? तो खेत का दोस्तों क्षेत्र हो जाता है, ठीक है। ये वाला दोस्तों क्या है? ये आपका तत्सम है, उधर आपका तद्भव है। तो जिन बच्चों ने ये वाला चूज किया उनका जवाब सही है, बाकी का क्यों गलत दोस्तों? तो ग्राहक देखिए तत्सम हो गया, और यहां पर दोस्तों नयन देखिए या सुत देख सकते हैं, यह भी तत्सम हो गया। सहज दोस्तों तत्सम हो गया, ठीक है। संजोग तो तद्भव है, यह क्या दोस्तों? तद्भव है, क्यों? संजोग का संयोग हो जाता है, ठीक है, और समंदर का समुद्र हो जाता है। तो इस तरह से दोस्तों ऑप्शन नंबर बी करिएगा, वो जवाब क्या हो जाएगा? सही होगा, बाकी का गलत है। तिथि का बहुवचन जब आप बनाएंगे तो तिथियां करिएगा। अच्छा, बहुत सारे बच्चों ने ऑप्शन नंबर ए चूज कर लिया, ठीक है, कि तिथि का बहुवचन बनाया तो, लेकिन कैसे बना दिया? यहां पर चंद्र बिंदु की जगह खाली बिंदी लगा दिया। क्या लगा दिया? बिंदी। बिंदी नहीं लगेगा दोस्तों, क्या लगेगा? जब तिथियां करेंगे दोस्तों, जब तिथियां करेंगे तो बिंदी नहीं लगेगा, क्या लगेगा? चंद्र बिंदु लगेगा। तो चंद्र बिंदु वाला दोस्तों, चंद्र बिंदु वाला ऑप्शन क्या है? बिल्कुल सही था, बाकी का जवाब क्या था? गलत था। इस तरह से दोस्तों ऑप्शन नंबर चार जिन बच्चों ने किया है उनका जवाब सही है, ठीक है। आगे बढ़ जाइए। लिख रहा घर का भेदी लंका ढाए, ये जो कहावत है इसका अर्थ क्या दोस्तों? करा आपसी फूट से लंका ढह जाती है, नहीं किसी लंका उनका की बात नहीं हो रही है। घर का भेद बताने से लंका ढह जाता है, किसी लंका की बात नहीं हो रही है। घर का भेद न बताने से लंका नहीं ढहता, यह भी नहीं है। आपसी फूट से दोस्तों क्या होता है? सर्वनाश होता है, यही कहा जाता है दोस्तों घर का भेदी लंका ढाए, ठीक है। यानी अपने घर के भेद को जानने वाला जो व्यक्ति होता है वही दोस्तों क्या करता है? परिवार को समाप्त करता है। लिख रहा किस विकल्प में शब्द युग्म का अर्थ भेद सही नहीं है, जहां सही नहीं हो बताइए, तो आदि और आदि का मतलब क्या होता है, तो एक आदि का मतलब अभ्यस्त होता है और आदि का मतलब क्या होता है, आरंभ होता है, ये सही है। अयस का मतलब देखिए यश शब्द में क्या होता है, यश, किसी का यश बढ़ना, तो यानी वो प्रसिद्धि मिल रही है उसको, ठीक है, तो और अयस लग दिया तो क्या उसकी बदनामी हो रही है, ये इसका मतलब था। और ये वाले अयस का मतलब क्या होता है, तो लोहा होता है। अभिराम का मतलब दोस्तों स्थिर नहीं होता है, अभिराम का मतलब क्या होता है, सुंदर होता है। क्या होता है दोस्तों, ये जो अभिराम शब्द दे रहा था इसका अर्थ क्या होता है, सुंदर होता है। और अचल माने स्थिर और अंचल माने क्षेत्र हो जाता है, ठीक है। तो जैसे हम कहते हैं ना ग्रामीण अंचल, क्या कहते हैं, ग्रामीण अंचल, अंचल माने ग्रामीण क्षेत्र, ठीक है। इस तरह से दोस्तों जिन बच्चों ने ऑप्शन नंबर सी चूज किया है उनका जवाब सही है, बाकी लोगों का जवाब फिर से दोस्तों यहां पर गलत हो गया। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य संयुक्त वाक्य का उदाहरण, देखिए संयुक्त वाक्य में बताया था आपको, लेकिन किंतु परंतु बंधु और इसलिए, काफी बार मैंने गाना गाया है, क्या क्या गाया है, लेकिन किंतु परंतु बंधु, परंतु बंधु और इसलिए, और इसलिए, ये सभी शब्द दोस्तों कहीं भी दिखें तो आप याद रखेगा क्या मिलता है दोस्तों, संयुक्त मिलता है। तो और देखिए यहां पर जो लिखा है हो ही नहीं सकता, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। शाम हुई और गाय घर लौट आई, तो और को देख करके आपने क्या कर लिया, यहां पर क्या है, संयुक्त वाक्य होगा। देखिए वाक्य के तीन ही भेद होते हैं, या तो संयुक्त होगा या तो मिश्रित होगा यानी मिश्र होगा, और एक सरल वाक्य होगा, तीन ही भेद होते हैं। तो याद रखेंगे यहां पर ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा, डी वाला सही उत्तर। बा तजुर्बा शब्द में कौन सा उपसर्ग है? उपसर्ग हमेशा कहां लगता है दोस्तों, शब्द के प्रारंभ में लगता है। कहां लगता है? शब्द के प्रारंभ में क्या लगता है, उपसर्ग लगता है। अब ये बा तजुर्बा दोस्तों, बा धन तजुर्बा याद रखेंगे, तजुर्बा शब्द में बा शब्द लगने से नया शब्द बना बा तजुर्बा, इसीलिए दोस्तों यहां पर क्या करेंगे, बा करेंगे। बहुत सारे बच्चों ने यहां जुर्बा कर लिया, लगता है गलत हो गया, या बहुत सारे बच्चों ने आ कर लिया, ये प्रत्यय जान करके हो सकता है कभी कभी हो जाता है, आता हुआ सवाल भी गलत हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य मिश्र वाक्य है दोस्तों आपको बताना है। तो मिश्र वाक्य में क्या करेंगे, जो सो ये सब करिएगा, या फिर यहां पर देखिए उड़ती हुई चिड़िया पहचान, वह उड़ती हुई चिड़िया पहचानता है तो सरल वाक्य हो जाएगा, ठीक है। मैंने सुना है कि, ये की वाले जो शब्द होते हैं दोस्तों हमेशा क्या होते हैं, याद रखेंगे मिश्र में आते हैं। देवदत्त व्याकरण पढ़ाता है, उसमें ना पत्ते थे ना फूल थे, सब दोस्तों अलग अलग हो जाएंगे। यहां पर बी वाला ही दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, क्योंकि बाकी संयुक्त भी नहीं है। यहां पर याद रखेंगे ऑप्शन नंबर बी में क्या दिया है, मिश्रित वाक्य दिया है। निम्न में से शुद्ध वाक्य दोस्तों कौन सा है वो बताना, शुद्ध वाक्य कौन सा वो बताना है। लिखे कृपया आज अवकाश देने की कृपा करें, देखिए यहां भी कृपा लिखा है, यहां भी कृपा लिखा है, इस वजह से दोस्तों ये गलत हो गया। काट कर फल बच्चे को खिलाओ, फल काट कर बच्चे को खिलाओ, यहां पर पदक्रम दोष है। क्या दोष है दोस्तों, पदक्रम दोष है, उल्टा सीधा पद लिखा है, इस वजह से दोस्तों ये गलत हो जाएगा, ठीक है। उसे अनुत्तीर्ण होने की आशा नहीं दोस्तों, आशा नहीं होती, आशंका होता है। क्या होता है दोस्तों, आशा की जगह क्या होना चाहिए, आशंका है, तब होता सही, ये भी गलत है, ठीक है। यहां पर क्या दोस्तों, यहां वर्तनी दोष आप कह सकते हैं, ठीक है।
या फिर शब्द संबंधी अशुद्धियां कर सकते हैं। भारत में अनेक जातियां हैं, यह सही। इस बार अनेकों नहीं दिया है, हर बार परीक्षा में अनेकों लिखता था, इस बार अनेक लिखा है। इस बात का भी दोस्तों आपको ध्यान देना चाहिए, ठीक है। तो याद रखेंगे ऑप्शन नंबर डी दोस्तों इस सवाल का क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। लिख रहा है विद्यालय की शोभा वही बढ़ा सकता है जो अनुशासन में रहे। तो जो सो ये सब कहाँ आते हैं दोस्तों, याद रखेंगे ये सब मिश्रित वाक्य में आते हैं, इसलिए ऑप्शन नंबर बी दोस्तों इस सवाल में सही कर लीजिएगा, ठीक है। लिख रहा है श्रुति संभिन्नार्थक शब्द में लक्ष्य और लक्ष्य का मतलब क्या होता है, तो इस वाले लक्ष्य का मतलब क्या होता है दोस्तों, याद रखेंगे उद्देश्य होता है। और ये वाला लक्ष्य का मतलब क्या होता है दोस्तों, लाख, एक लाख, दो लाख, तीन लाख, उसे कहते हैं। जैसे करोड़ को दोस्तों क्या कहते हैं, करोड़ को कोटि कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, करोड़ को कोटि कहते हैं। उसी तरह से यहां पर लक्ष्य माने क्या होता है, लाख होता है, गिनती वाला लाख, इसलिए ऑप्शन नंबर तीन दोस्तों यहां पर क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा, यह भी याद रखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है, यहां पर भी देखिए संस्कृति हमेशा अच्छी होनी चाहिए, ये भी गलत है। अच्छी प्रकृति भी होती है, विकृति भी होता है। दंपति जो शब्द है दोस्तों, दंपति याद रखेंगे, दंपति शब्द क्या दोस्तों, ये पुल्लिंग है। बाकी के जो तीन दे रहे हैं दोस्तों, ये कैसे शब्द है दोस्तों, ये आपके स्त्रीलिंग शब्द हैं, तो इसे भी याद रखेंगे। आपसे परीक्षा में क्या पूछा था, पुल्लिंग पूछा था, तो जिन बच्चों ने ऑप्शन नंबर फोर किया है दंपति, उनका जवाब क्या होगा, सही होगा। बाकी लोगों का जवाब यहां पर गलत दिया गया है। आडंबर का पर्यायवाची शब्द दोस्तों कौन सा नहीं है, ठीक है। तो आडंबर मतलब क्या होता है दोस्तों, पाखंड भी होता है, आडंबर में ढकोसला भी होता है, आडंबर में ढोंग भी होता है। आडंबर मतलब क्या होता है, झूठा दिखावा भी होता है। क्या होता है दोस्तों, आडंबर का तात्पर्य क्या होता है, झूठा दिखावा, ठीक है। क्या नहीं होता दोस्तों, तो दर्प नहीं होता। क्यों? क्योंकि दर्प का मतलब क्या होता है दोस्तों, अहंकार होता है। दर्प मतलब क्या होता है, अहंकार होता है। दर्प मतलब क्या होता है, अहम होता है। याद रखेंगे इस प्रकार दर्प जो है इसका जवाब नहीं होगा, बाकी का जवाब दोस्तों यहां पर सही दिया गया है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, अब अनुच्छेद को आपको पढ़ना था। नहर अथवा नदी पर जल के प्रवाह को रोकने के लिए बांध का उपयोग किया जा सकता है। बांध लघु, मध्यम और बड़े आकार के हो सकते हैं। बड़े बांधों का निर्माण करना अत्यधिक जटिल होता है। इनके निर्माण में अत्यधिक शक्ति, समय तथा धन खर्च होता है। बांध का निर्माण किससे होता है दोस्तों, ये सब सवाल पूछें। कंक्रीट, चट्टान, लकड़ी और अथवा मिट्टी से भी किया जा सकता है। भाखड़ा बांध, सरदार सरोवर, टिहरी बांध इत्यादि बड़े बांधों के उदाहरण हैं। एक बांध के लिए अत्यावश्यक है कि इसके पीछे, इसमें इसके पीछे पानी के भार को वहन करने की क्षमता हो। बांध पर धकेले जाने वाली जल की मात्रा का जलदाब जल की गहराई बढ़ने के साथ साथ दोस्तों क्या होता है, बढ़ने बढ़ता जाता है। ये दोस्तों आपके सामने एक अनुच्छेद दिया था, इसी को पढ़ करके जवाब देना था, और भी लंबा है। इसके परिणाम स्वरूप कई बांधों का तल क्या होता है दोस्तों, चौड़ा होता है, जिससे यह सतह के काफी नीचे के भाग में बहने वाले जल का भार वहन कर सके। वर्षों से बढ़ती जनसंख्या, औद्योगिकीकरण में वृद्धि तथा कृषि में विस्तार होने से जल की मांग क्या हो जा रही है, बढ़ती जा रही है। अतएव जल संरक्षण, ध्यान दीजिएगा, जल संरक्षण आज की आवश्यकता बन गई है। वर्षा जल संचयन, वर्षा जल संचयन कहां होता है दोस्तों, मुख्यतः भवनों की छतों पर इकट्ठे किए जाते हैं।
जल को भूमि में संरक्षित करके आगे काम में लेने की प्रक्रिया है। इसके लिए अत्यावश्यक है कि भूजल की गिरावट को रोका जाए तथा भूजल स्तर में सुधार किया जाए। साथ ही समुद्र के जल का अंतर्गमन अर्थात समुद्र जल को भूमि की तरफ आने से रोका जाए और वर्षा के मौसम में अधिकतम जल का संरक्षण किया जाए। ये दोस्तों आपके सामने एक लंबा चौड़ा अनुच्छेद दिया था, इसी अनुच्छेद को पढ़ करके जवाब देना था। आइए देते हैं जवाब। लिख रहा बड़े बांधों का निर्माण करना अधिक जटिल क्यों होता दोस्तों? लिख रहा जनता के लिए हानिकारक के कारण नहीं, अत्यधिक शक्ति, समय और धन खर्च होता दोस्तों उसमें, इसी कारण दोस्तों होता है। और आइए मैं आपको पीछे दिखा देता हूं दोस्तों कि धन खर्चे वाली बात दोस्तों कहां कही गई थी। देखिए यहां पर लिखा है कि शक्ति, समय और धन खर्च होता है। ये आपका दोस्तों यहां से प्रश्न संख्या वन मतलब प्रश्न संख्या 45 का उत्तर आपको यहां से देना है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पे आएंगे। ये वाला सवाल हो गया। आगे लिख रहा दोस्तों जल संरक्षण, यहां बिंदी लगाएगा, ठीक है। जल संरक्षण का सही समास विग्रह और समास का नाम क्या दोस्तों? तो जल संरक्षण क्या होता है? जल संरक्षण का जल नहीं, जल के लिए संरक्षण नहीं, जल का संरक्षण होता है दोस्तों, याद रखेंगे। और इसमें तत्पुरुष समास है। इस प्रकार दोस्तों ऑप्शन नंबर तीन सही कर लीजिएगा, एक अलग ही लेवल का सवाल है, जो बच्चा समास जानता होगा वही इस तरह के सवालों को कर सकता है, ठीक है। तो जल के लिए संरक्षण नहीं, जल का ही संरक्षण किया जाता है, उसके लिए नहीं। बांध का निर्माण कैसे होता है? केवल लकड़ी मिट्टी से नहीं, कंक्रीट से, चट्टान से, लकड़ी से, मिट्टी से, इन सभी से होता है दोस्तों। तो आप एक बार पढ़ सकते हैं, इसको भी मैंने हाईलाइट किया है, ये दिखा देता हूं आपको, ठीक है। यहां पर देखिए दोस्तों, आप यहां कंक्रीट, चट्टान, लकड़ी, मिट्टी सब है। और इसमें दोस्तों प्रश्न संख्या क्या हो जाएगा दोस्तों, याद रखेंगे 45, 46, 47, ठीक है। तो प्रश्न संख्या 47 का उत्तर दोस्तों यहां से देना था आपको, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल करिए, ठीक है। आगे देखिए क्या दिया है, ध्यान से पढ़ते चलिए। चलिए यहां तक हो गया। आगे लिख रहा दोस्तों, ये सही हो गया ना, क्या क्या दिया है, कंक्रीट, चट्टान, लकड़ी अथवा मिट्टी से, ठीक है, ये हो जाएगा सब में, इसमें आ गया, ठीक है, कंक्रीट भी आ गया। आगे बढ़िए, जल की मांग क्यों बढ़ती जा रही है दोस्तों, जल की मांग क्यों बढ़ती जा रही है? लिख रहा है वर्षों से बढ़ती जनसंख्या, तापमान में वृद्धि, वनों में वृद्धि के कारण। अच्छा, वर्षों से बढ़ती जनसंख्या, प्रदूषण में वृद्धि और कृषि में विस्तार होने से नहीं, औद्योगिकरण में वृद्धि और वर्षों से बढ़ती जनसंख्या और कृषि में विस्तार। और लिख रहा है कृषि में ह्रास और औद्योगिकरण में वृद्धि और पर्यावरण में बदलाव नहीं दोस्तों, यहाँ ऑप्शन नंबर तीन ही देखिए। आइए मैं दिखा देता हूं एक बार कि कहां पर क्या लिखा था, ठीक है। अगर आप ध्यान देंगे दोस्तों तो यहां पर देखिए, यहां लिखा है कि औद्योगिक, यहां से मिलाइए, देखिए यहां से मिलाइए, औद्योगिकरण में वृद्धि तथा कृषि में विस्तार होने से, और यहां क्या लिखा, बढ़ती जनसंख्या है। तीन की वजह से दोस्तों जल का डिमांड बढ़ रहा है। किस किस वजह से? एक तो जनसंख्या बढ़ रही है, दूसरा औद्योगिकरण में वृद्धि हो रही है, और तीसरा कृषि में विस्तार हो रहा है। इस वजह से दोस्तों क्या हो रहा है, यहां पर डिमांड बढ़ रहा है। इसलिए दोस्तों यहां पर क्या कर लिया, यहां पर देखिए औद्योगिकरण, वर्षों से बढ़ती जनसंख्या और कृषि में विस्तार, आपको यही वाला जवाब क्या करना था, चूज करना था, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा है जल संचयन वह है जिसमें क्या होता है, जल को पानी की टंकियों में भरा जाता नहीं, जल को कहां होता है दोस्तों, भवनों की छतों पर इकट्ठा किया जाता है। यही सही जवाब है दोस्तों। वर्षा के जल को मुख्यतः भवन की छतों पर इकट्ठा करके भूमि में संरक्षित करके आगे काम में लिया जाता है। एक मिनट रुक जाइए, यहां पर वर्षा जल को आगे काम में लेने की प्रक्रिया होती है। यहां पर अब बच्चे सोचेंगे कि ऑप्शन नंबर बी और सी बिल्कुल सही है। अब जब बी सी सही लग रहा है तो पीछे जाके देखिए कि बात खाली इतनी है कि जल को भवनों की छतों पर इकट्ठा किया जाता है या आगे काम में लेने की बातें भी की जा रही है, यह आपको जाकर पीछे देखना पड़ेगा, ठीक है। तो आइए यहां पर क्या लिख रहा है दोस्तों कि लिख रहा है दोस्तों जल संचयन मुख्यतः भवनों की छतों पर। देखिए यहां से प्रश्न संख्या उनचास का उत्तर मिलेगा। प्रश्न संख्या उनचास का आपको जवाब मिलने जा रहा है। क्या लिखा है कि भवनों की छतों पर छतों पर इकट्ठा किए जल को भूमि में संरक्षित करके आगे काम में लेने की प्रक्रिया है, यानी आपको आगे काम में लेने की बात यहां करनी ही करनी पड़ेगी, आप उसको छोड़ के नहीं जा सकते। आगे काम में लेना तात्पर्य है दोस्तों कि ऑप्शन नंबर बी यहां से हटा दीजिए, यानी ज्यादा देखिए बी वाले से ज्यादा सही उत्तर कौन सा, सी वाला उत्तर है। इसी तरह से किया जाता है सवाल। तो यहां पर ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल आ, सी जो है दोस्तों बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, बाकी का जवाब गलत हो जाएगा। कह कंठ से उत्पन्न होने वाले वर्ण कौन से हैं, तो कंठ ध्वनि किसे कहा जाता है दोस्तों, याद रखेंगे कंठ ध्वनियां माता क ख ग घ। इसी तरह से ये कहां आते हैं दोस्तों, ये तालु में आते हैं। कहां आते हैं दोस्तों, तालु में कौन कौन सा आता है, च छ ज और झ। इसी तरह से याद रखेंगे ट ठ ड किसमें आते हैं, याद रखेंगे इसको मूर्धा कहा जाता है, मूर्धन्य कहा जाता है, तो ट ठ ड ढ। इसी तरह से दोस्तों री र इसको वत्स कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, वत्स ध्वनिया भी कहते हैं, याद रखेंगे, ठीक है। बाकी य र, ये जो र दिया दोस्तों इसको क्या कहते हैं, तो र को, य को, ल को, व को, इसको क्या कहते हैं, इसको अंतस्थ भी कहते हैं। क्या कहते हैं, अंतस्थ भी कहते हैं। और वत्स में क्या आता है, तो स र ल ज, ठीक है, स र ल ज आता है, जल, ठीक है, इसको याद रखेंगे। तो इस तरह से होता है। तो यहां पर दोस्तों क्या हो जाएगा, इस सवाल का सही जवाब ग घ आपका बिल्कुल सही उत्तर है, इसे भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो इसी के साथ दोस्तों आज का सेशन समाप्त होता है। याद रखिएगा study91 के प्लेटफॉर्म से जो किताब लॉन्च की गई थी, ये किताब आप अपने पास रखिए, एक अक्षम किताब है दोस्तों, इसको पढ़ करके सारी तैयारी हो जाएगी। बाकी हिंदी का बैच भी अपने पास है, तो अगर इन चीजों को रखते हैं तो कहीं कुछ कमी नहीं होगी। और इसी के साथ दोस्तों आज का सेशन समाप्त करते हैं। मौका है आपके पास, आइए जुड़िए study91 के साथ। देखिए study91 एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो हो हल्ला करके नहीं काम करता, बड़े शांति के साथ हम काम करते हैं और रिजल्ट देने के ऊपर काम करते हैं। तो जिन बच्चों ने क्लास रेगुलर लिया वो बताएं मुझे कि क्या इसमें से क्या नया आपके लिए था और क्या आपको नहीं पढ़ाया गया था, ये कमेंट करेंगे आप जरूर से, ठीक है। तो चलिए सेशन यही समाप्त होता है, मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.